हेलो दोस्तों, मैं Amol Kasar आपके साथ आज नए टॉपिक के साथ जुड़ चुका हूं, जो है सर after 12th हम क्या करें। बहुत बच्चे जिनका सीए फिक्स है वो भी इस लेक्चर को देखिए, जिनका सीएस सीए में जो भी कोर्स फिक्स होगा एक बार देखिए। कुछ अलग बात मैं करने वाला हूं इस सेशन में, एज यूजुअल जो हम हमेशा करते हैं। वैसे तो आपको आप यूट्यूब पे डालोगे तो हजारों चीजें, हजारों कोर्सेस आपको मिल जाएंगे, लेकिन डिसीजन लेते वक्त आपको क्या बातें ध्यान में रखनी चाहिए वो भी मैं आपको बता दूंगा इस कोर्स में। सबसे पहले तो सर और मैम आपको स्क्रीन पे दिख ही रहा है कि जो जनरली 12th के बाद बच्चे कौन सी फील्ड चूज करते हैं, एक तो बीकॉम चले जाते हैं, नहीं तो बीबीए कर लेते हैं। कुछ बच्चों जिन बच्चों को जिनको लॉ करना होता है वो, वो 5 साल का लॉ के कोर्स में भी चले जाते हैं। लेकिन हम जिस कंट्री में रह रहे हैं, सवाल ये आता है सर कि हम पढ़ क्यों रहे हैं। बट ऑब्वियस, और आपको एक चीज हमेशा कहा, कही जाती है, बेटा टेंथ का बोर्ड है इतना अच्छे से कर ले फिर जिंदगी एकदम सुकून भरी रहेगी। बेटा 12वीं का बोर्ड है, लास्ट बोर्ड है, पढ़ ले फिर तेरे को ना फिर पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, चलो वो भी पढ़ लेंगे। आगे भी आपको वही कहा जाएगा, बेटा सीए निकाल ले फिर जिंदगी में एकदम मजे। ऐसे कर करके कर करके ना आपकी बजा दी जाती है। तो सर पढ़ना छोड़ दे क्या? नहीं, लेकिन पढ़ क्यों रहे हैं सर? एक बात तो फिक्स है, मनी। क्योंकि हम जो भी चीजें कर रहे हैं एक चीज पे आके रुक जाता है सर, पैसा। हमको अगर अच्छा पैकेज मिला तो हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ेगा, अच्छा हमने अच्छा डिग्री ले लिया तो सोसाइटी में हमारा रिस्पेक्ट बढ़ेगा, अच्छा सर अच्छा जॉब मिल गया तो कोई डैडी अपनी लड़की दे देंगे बॉयज के लिए। डिग्री तो चाहिए मालिक, लेकिन क्या, कैसे और कौन से डिग्री का टाइम के साथ वैल्यू बढ़ रहा है और कम हो रहा है, यह भी आपको देखना बहुत जरूरी है। एक टाइम था जब इंजीनियर्स की बहुत डिमांड थी, और दोस्तों डिसरिस्पेक्ट नहीं कर रहा हूं, लेकिन आप ही अपने आजू बाजू देख लेना कि आज कितने सारे इंजीनियर्स हो गए, उनकी वैल्यू कम नहीं है, लेकिन मार्केट में उनका सप्लाई बढ़ गया, डिमांड इतनी है नहीं, तो क्या क्या करे वो भी, पढ़ तो बहुत लिया, तो क्या commerce में वो दिन नहीं आएगा? और आप आज जो डिग्री, आज जिस फील्ड में इंटर करने वाले हो, अगले 5 साल बाद आप वो कोर्स या 4 साल बाद वो कोर्स को कंप्लीट करने वाले हो, तो उस वक्त क्या सिनेरियो रहेगा ये भी आपको सोचना बहुत जरूरी है। समझ में आया सर? जनरल बातें क्या करूं, आप एक वीडियो डालो बीकॉम वर्सेस बीबीए के हजार कंपैरिजन के वीडियो मिल जाएंगे, लेकिन वो जानने से पहले आपको ये डिस्कशन समझना बहुत जरूरी है। दोस्तों एक चीज और यहां पे देखो, आप लोग कोई भी फील्ड में जाओ, देखो 2020 तो खत्म हो ही गया है, बराबर सर। 21 में हम लोग जैन, फेब और मार्च और अप्रैल डन कर चुके हैं। 12वीं की एग्जाम इसी साल होगी 21 में, और आप सीए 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 में साइड में छोड़ दो, वो तो हम पैरेलल कर ही सकते हैं ना बीकॉम के साथ, थोड़ा एज के साथ भी मैं ना थोड़ा आपको कनेक्शन लगा के जाओ, ध्यान से सुनना।
अभी इसी साल आपका एफवाई में एडमिशन हो जाएगा, भले आप बीबीए करो या बीकॉम करो, फर्स्ट ईयर तो आपका चालू हो जाएगा और एग्जाम हो जाएगा 22 में। तो 2022 में आप लोगों का एफवाई खत्म, 2023 में एसवाई खत्म, सेकेंड ईयर खत्म और 2024 में टीवाई खत्म। मतलब आप लोग 2024 तक क्या सर कर लोगे मालिक, आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लोगे। क्या कहा मैंने, ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लोगे। अगर आपका एज आज मैं पकड़ता हूं 17 या 18 ईयर होगा, जो भी एक साल ऊपर नीचे पकड़ लेना, 17 और 18 ईयर अगर आपका एज आज है तो 18, 19, 19 और 20 के एज तक आपका ग्रेजुएशन हो जाता है, 2021 के एज तक, भले आप वो बीकॉम में कीजिए या बीबीए में कीजिए। सर ग्रेजुएशन तो मस्ट ही है ना, ऐसे तो होगा नहीं। I know कि अपनी जनरेशन को ना थोड़ा बहुत ऐसे ऐसे उनको ऐसा लगता है कब साला मैं पैसे कमाने लगूं और कब मैं अपनी लाइफ मतलब जो भी ड्रीम्स है वो कंप्लीट करूं। लेकिन ये तीन साल तो आपको टिके ही रहना है ना, कोई ऑप्शन है? बहुत बच्चे इंटरनल कॉलेज से करते हैं बीकॉम, बहुत बच्चे एक्सटर्नल कॉलेज से करते हैं, कोई बीबीए और बीबीए तो बट ऑब्वियस इंटरनल ही करना रहता है। अब समझ लो इन चीजों को कि 2024 तक जब तक आप 19, 20 या 21 साल के नहीं हो जाते, पढ़ना तो श्योर है। सर अब कोई बच्चे पार्ट टाइम जॉब करके भी बहुत सारे कोर्स कर सकते हैं, लर्निंग एंड अर्निंग। अब सवाल ये आ जाता कि अगले कुछ साल मतलब 20 से लेके मैं अब पकड़ लेता हूं कि 23, 24 इयर्स तक आप पढ़ोगे तो 27 तक आप पकड़ लो कि आपको पढ़ाई का आपका एज है 2027 बोल रहा हूं, तब तक आप बच्चे ऑब्वियस कितने 21, 22, 23 साल के तो हुए, 23 इयर्स 24 इयर्स के हो ही जाओगे। ये सुन, थोड़ा समझ रहा है क्या, थोड़ा अलग लेवल पे मैं डिस्कशन कर रहा हूं, बातों को समझिए। अब मालिक ध्यान दो, बहुत ध्यान से सुनना। सर 2024 तक आपने कहा हमारा क्या हो जाएगा, बीकॉम खत्म हो जाएगा। तो जो बच्चे ये समझ रहे कि सर आमच्याकडनं सीए होऊ शकतं का, one of the important course है कि नहीं है, और सीए करो, सीएस करो, सीएमए करो, ये प्रोफेशन कोई भी ना कंसेप्ट अलग नहीं दोस्तों। Commerce के हर जगह पे इलेवन ट्वेल्थ के जो कंसेप्ट है मेजोरिटी वो अब यहाँ पे एडवांस लेवल पे आएंगे। डिफिकल्ट नहीं है ऐसे नहीं बोल रहा हूं, इजी है ही क्या जिंदगी में, हर जगह पे हमको लड़ना झगड़ना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है। आप बीबीए कर लो, बीकॉम कर लो, व्हाटएवर, लेकिन यहां पे आप इन तीन साल में इधर बीकॉम करो या बीबीए करो, आपके पास हमेशा एक एक्सटर्नल कोर्स का जो प्रोफेशनल कोर्स का ऑप्शन ओपन रहता है। अब थोड़ा ध्यान से सुनना, बीकॉम के बाद कुछ बच्चों का होता है कि सर हम 24 मतलब 2024 बीकॉम हो जाएगा तब हम सीए के लिए सोचे क्या, कोई जरूरत नहीं है। बट ऑब्वियस एक बार आपके पास ग्रेजुएशन आ गया तो बहुत बार बच्चे अभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे सकते हैं, यस और नो। कोई बच्चे लॉ के लिए चले जाते हैं, कोई एमबीए के लिए चले जाते हैं, तो एमबीए तो वैसे इंजीनियर भी कर रहे हैं, मतलब वो साइंस पढ़ते इंजीनियरिंग करते और फिर एमबीए करते, मैनेजमेंट बहुत जरूरी हो गया क्योंकि। तो बीकॉम के बाद न करते हुए अगर हमने ऐसे पैरेलल मैंने कंपेरिजन किया तो 2022 जिन बच्चों का नवंबर में सीए फाउंडेशन का अटेम्प्ट है, ध्यान से देखना, उन लोगों का सीए फाउंडेशन या जो सीएस कर रहे हैं उनका सीएस का पहला एग्जाम 2020-22 में ही खत्म हो जाता है। मतलब साइड में बीकॉम भी चल रहा है, फर्स्ट ईयर खत्म, बीबीए चल रहा है, फर्स्ट ईयर खत्म, और क्या मालिक मेरा एक कोर्स का एक लेवल खत्म। थोड़ा दिमाग में जा रहे हैं क्या बात है? यस और नो? कौन सा लेवल? सीए फाउंडेशन का फर्स्ट लेवल, सीएमए का फर्स्ट लेवल या सीएस का फर्स्ट लेवल। तो जो इजी है सीएस और सीएमए में, थोड़ा डिफिकल्ट है सीए फाउंडेशन में, लेकिन हो जाता है, आराम से हो जाता है। तो आपने एक साथ देखो दो चीजें आप जा रहे हो, और कोई ज्यादा पढ़ना मतलब ज्यादा डिग्री लेना कभी बुरी बात तो है नहीं। 2023 तक जब आपका एसवाई कंप्लीट होगा मालिक, समझ में आ रहा है क्या, तब आप लोग जिनका नवंबर में सीए फाउंडेशन होगा उनका अटेम्प्ट आएगा नवंबर 2023 में सीए इंटर का सेकेंड लेवल। सीएस वाले भी यहां तक अपना सेकेंड लेवल दे चुके होंगे और सीएमए वाले भी। तो बीकॉम चल रहा है, और जब आप इन लेवल की पढ़ाई करते हो ना, बीकॉम पे बहुत बार पढ़ना ही नहीं पड़ता। समझ में आ रहा है क्या? या फिर जनरली अकाउंट्स को इन्हीं क्लासेस की जरूरत पड़ती है। और एक बात बता दूं, हम लोगों ने पूरे वर्चुअल लेक्चर आप लोगों को एफवाई में जो आपका बीबीए हो या बीकॉम हो, बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट में हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। उसका टेंशन लो मत, आप कहीं भी, भी क्लासेस लगाने की जरूरत नहीं है, ज्यादा दस हजार पंद्रह हजार फीस देने की जरूरत नहीं है, बहुत ही कम वैल्यू में हम आपको वो भी कोर्स प्रोवाइड करके देंगे। तो जब एग्जाम है उसके एक दो दिन पहले भी देखना तो भी आप अच्छे से पास हो जाओगे बीकॉम और बीबीए। समझ में आया क्या? यस सर। तो यहां पे देखो थोड़ा थोड़ा मैं ना बहुत ही ज्यादा आ, मतलब दिल से बात कर रहा हूं आप लोगों से। अगर मेरे छोटे भाई बहन होता तो मैं क्या उनके लिए सोचता, वही आपसे बात कर रहा हूं मैं। तो सेकेंड ट्वेंटी थ्री टू ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में जैसे मेरा एसवाई हुआ, मैंने क्या किया, सीए इंटर का एक एग्जाम दे दिया, सीएस एग्जीक्यूटिव अगर हुआ तो वो किसी बच्चे दे देंगे, सीएमए वाले दे देंगे। तो दो साल में यहां पे मेरा बीकॉम भी चल रहा है, दो लेवल वहां पे क्लियर हो गया। हाँ, बट ऑब्वियस अजम्पशन है कि फर्स्ट अटेम्प्ट हुआ तो, नहीं तो ऐसे भी कुछ बिगड़ नहीं रहा है हमारा। और फिर हमारा आर्टिकलशिप चालू हो जाएगा मालिक, क्योंकि 23 के बाद तीन साल बाद मतलब 26, 2026 में सीए फाइनल का अटेम्प्ट रहेगा। सीएस वाले तो दो साल में भी दे सकते हैं, नौ महीने में भी दे सकते हैं, थोड़ा वहां पे टाइम कम लगता है अगर बच्चा बहुत ज्यादा पढ़ने वाला रहा तो। सीए में क्योंकि आर्टिकलशिप करनी पड़ती है तीन साल की कंपलसरी, तो 23 के बाद 24, 25, 26 में अगर मैं आर्टिकलशिप में गया तो 2027 तक, मतलब जब आपका एज क्या हो जाता है, आता हूं ना उस लेवल पे, इसलिए मैंने ऊपर ना एज का कैलकुलेशन किया था। आप लोगों का एज तब तक करीब करीब आप कितने साल के हो जाते हो सर, 23, 24 इयर्स के हो जाते हो। और आप लोग यहां पे देखो, यहां पे मैं लिखता हूं, अभी आप कितने के हो सर, 18 19 ईयर के हो गए, मैं 18 लिखता हूं, चलो 19, 20, 21, 22, 23, 24, तो 24-23 साल तक होते हुए दो तीन अटेम्प्ट भी लग गए ना, आप आगे बीकॉम खत्म होने तक आपने दो लेवल खत्म कर दिए प्रोफेशनल कोर्स के, बीकॉम भी हो गया, हाँ सर, बीबीए भी हो गया, हाँ सर, जो बीबीए करने वाले हैं, और दो लेवल भी हो गए, हाँ, नहीं हुए तो भी नॉलेज मिला, हाँ लोगों को। और एक बात बताओ, क्या कर रहा है, सीए कर रहा है, इसे बोला तो भी रिस्पेक्ट बढ़ जाता है, सीएस कर रहा है मतलब प्रोफेशनल कोर्स, सीएमए, सीएस कुछ भी बोलो, घर में कोई आया ना क्या कर रहा है, अरे भाई सीए कर रहा हूँ, अरे भाई हाँ होशियार बोल गया खूब होशियार मुल्क को, देखो ऑब्जर्व करो बहुत बार, मजे तो लो जिंदगी के। रजिस्ट्रेशन देखो, क्लासेस का फीस बहुत है, लेकिन इन कोर्सेज में रजिस्ट्रेशन फीस बहुत कम है। जैसे सीएस का तो वन थाउजेंड ही है पहली एग्जाम का, सीए फाउंडेशन का I think so नौ हजार दस हजार के करीब करीब है। अगर आप क्लासेस नहीं लगाते, इवन हम सीए फाउंडेशन सीसीट के भी क्लासेस दे रहे हैं, और मैं ये ट्राई कर रहा हूं कि कम से कम कॉस्ट में आपको बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन दिया जाए, ताकि आप लोग भी बाकी बच्चों की तरह सक्सेसफुल हो पाओ। दोस्तों बिल्कुल डिफिकल्ट नहीं है, जैसे आपका ग्रेजुएशन हो जाएगा उसके बाद दो साल आप लोग इधर बीकॉम के बाद कोई एमकॉम करता है, कोई एलएलबी कर लेता है तीन साल का, कोई एमबीए करता है दो तीन साल का, तो तीन साल मतलब छह साल तो देनी है। और यहां पे साइमल्टेनियसली अगर पढ़ रहे तो हमारा एक तरफ सीए फाइनल सीएस हो जा सकते हैं, सीए में हो सकते हैं, और मेरा यहां पे ग्रेजुएशन मतलब सॉरी अब मेरा पोस्ट ग्रेजुएशन मतलब आप कह सकते हो आपका एमकॉम बीकॉम जो भी है वो खत्म हो गया। ये वाले कोर्सेस बीकॉम के बाद लोग चालू करते हैं, लेकिन हम एमकॉम तक मतलब अगले पांच साल में एक साल ऐड कर लो, छह साल में अटेम्प्ट लगने के बाद भी पढ़ सकते हैं। और एक बार आप चौबीस साल के बाद मार्केट में जाओगे, I know doubt कि लोग कहते हैं गसले बेटा मजे मजे मजे, वो तो ठीक है, वो एक मोह माया है, लेकिन सर मैं डिग्री लेके बाहर पढ़ रहा हूं, नॉलेज लेके बाहर पढ़ रहा हूं समझ के, तो आप अपने बहुत सारे फ्रेंड्स है, कंपैरिजन नहीं कर रहा हूं, लेकिन जहां पे जॉब्स की मारामारी है ना, आप लोगों के पास एक अच्छा डिग्री तो आपको ज्यादा वैल्यू होगा, प्रेफरेंस आपको दिया जाएगा। समझ में आ रहा है दोस्तों? बहुत दिल से बात कर रहा हूं आपसे। थोड़ा ना ऐसे चार्ट बनाओ जो मैंने अभी बताया, और एक सोच समझ के डिस्कशन मतलब डिसीजन लेना आपका। वैसे मैं स्पेसिफिक कोर्स के बारे में भी बताऊंगा थोड़ी देर में, हम मतलब थोड़े कुछ दिनों में, जैसे थोड़ा हमारा भी शेड्यूल थोड़ा नॉर्मल होता है तब लेके आएंगे चीजें। बट आपको ये चीज समझ में आई कि कैसे एज के साथ और ईयर्स के साथ अगर हम कैलकुलेशन करें ना तो बातें इजी हो जाती है। बहुत सारे कोर्स है आपके पास, बहुत सारे कोर्सेस है, लेकिन अगर देखो जनरल अगर मैं करूँ ना तो बीकॉम में बहुत ट्रेडिशनल कोर्स है, थोड़ा बीबीए को प्रोफेशनल कोर्स समझा जाता है, यहाँ पे क्वांटिटेटिव फाइनेंशियल एनालिसिस ज्यादा है, यहाँ पे क्वांटिटेटिव कम्युनिकेशन और लीडरशिप पे बहुत ज्यादा ध्यान रखा जाता है बीबीए पे, बहुत सारे, क्योंकि आपको कंपलसरी कॉलेज में जाना है, राइट। वहां पे आपको प्रोजेक्ट्स के बारे में मतलब ऐसे ना कि प्रेजेंटेशन की स्किल सिखाते हैं। मतलब बहुत बार ऐसा सुना गया है कि एक सीए से ज्यादा एमबीए ज्यादा बहुत बार कमा लेता है, क्यों? क्योंकि उससे ना एक्सप्लेन करने आता है, और सीए करने वाले बच्चे जनरली पढ़ाई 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 उस पर फोकस करते हैं। सो एमबीए बोलने में बहुत स्मार्ट होते हैं बीबीए और एमबीए वाले बच्चे, तो ये बहुत ज्यादा सिखाया जाता है।
रिक्विजिट मतलब इसके साथ साथ uh, आप लोग सी एस सी डब्ल्यू ए भी आप डेफिनेटली कर सकते हो, though it is not prerequisite for M B A, but it will you it will help you in initial stages. ठीक है सर, क्या है, आप अगर बीकॉम कर रहे हो तो कोई जरूरी नहीं 12th में हाई परसेंटेज हो जनरली एडमिशन मिल ही जाता है, लेकिन बीबीए के लिए ना थोड़ा टफ हो जाता है। अच्छे कॉलेज से करना है तो, नहीं तो आपको एडमिशन मिल ही जाता है, लेकिन अच्छे कॉलेज से करना है तो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है बीबीए करने के लिए, अच्छे मतलब वहां पे ना। और दूसरी बात, कॉस्ट की अगर बात करूं ना, बीकॉम को थोड़ा कम खर्चा लगता है और बीबीए में बहुत ज्यादा थोड़ा खर्चा बढ़ जाता है, थोड़ा क्या बहुत बढ़ जाता है। तो थोड़ा उसके हिसाब से भी डिसीजन मेकिंग, क्योंकि अल्टीमेटली पैसा है तो हम चीजें कंप्लीट कर पाएंगे, नहीं तो आधे अधूरे में छोड़ के क्या मतलब है। समझ में आ रहा है क्या? डिटेल में वीडियो लाऊंगा, लेकिन एक जनरल बात आपको पहुंचा दूं। मेजोरिटी बच्चे बीकॉम नहीं तो बीबीए पे ही शिफ्ट होते हैं, मतलब ये 3 साल तो भी वही करते हैं। समझ में आ रहा है दोस्तों? यस और नो? तो डिटेल में हम बात करेंगे, लेकिन I hope मेरे जो कहने का पर्पस था वो आप तक पहुंच गया कि मैं क्या कहना चाहता हूं। टेंशन लो मत, आराम से चीजें होगी और कोई अगले 5 साल तो ऐसे भी घिसना ही है, तो क्या बन के बाहर निकलना ये आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगा मालिक। समझ में आ रहा है क्या? यस और नो? यस सर। और भी हजारों लाखों कोर्सेस है, कोर्सेस की कमी नहीं है, लेकिन ये टाइमलाइन हमेशा याद रखना, 22, 23, 24, 24 तक ग्रेजुएशन कंप्लीट। टारगेट रखो कि सीए के 2 लेवल, सीएस के 2 लेवल, सीएमए के 2 लेवल रिस्पेक्टिवली, जो भी जो कोर्स कर रहा है होने चाहिए। ये 2 साल 26 तक कुछ बच्चा जो एमकॉम करता है 2 साल एमकॉम को देता है, एमबीए करने वाले 2 से 3 साल एमबीए को दे देते हैं, एलएलबी करने वाले 2 से 3 साल एलएलबी को दे देते हैं। कोई भी कोर्स आप करते रहो, लेकिन प्रोफेशनल कोर्स का अगर आप किया तो आपका ना ईक्यू, मतलब बोलते हैं ना कि आईक्यू तो है ही, लेकिन आप बहुत ज्यादा स्ट्रांग बनाता है प्रोफेशनल कोर्स आपको। तो ये 3 साल तो ऐसे भी हमको 27 तक अगर पढ़ना है तो क्यों ना खुद को एक मौका दिया जाए, राइट दोस्तों? तो एक जनरल वीडियो था, I hope आपको इससे समझा होगा, और मेरे भी आपको रोज जुड़ता हूँ, कुछ ना कुछ बातें आपके साथ मैं शेयर करता हूँ, तो आज ये बात कर दी शेयर। अब देखते हैं आगे कुछ रहा, कोई स्पेसिफिक कोर्स रहा तो उसके बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ नई बात के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।